हाई फ्रेंद्स नमस्कार दोस्तों वेलकम बैक तो दे चैनल दे रेल यातरी आज की वीडियो में मैं आपको ट्रेंड नमबर 22443 कानपूर सेंट्रल मुंबाई बांडा टेमिनस सुपरफास एक्स्प्रेस के बारे में पूरी जानकारी दूंगा इस वीडियो में मैंने इस ट्रेंड के रूट एट्रेंड कब चलती है कौन-कौन से स्टेशनों पर रुखती है कितनी देर रुखती है इस ट्रेन में आपको कौन-कौन सी सुविधाय मिल जाएंगी इस प्रकार की सारी जानकारी मैंने इस वीडियो में दी हुई है इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप मेरे योट्यूब चैनल दरेल यातरी को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरे नए और लेटिस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक आते रहें तो चलिए फ्रेंज इस वीडियो में आगे बढ़ते हुए मैं आपको ट्रेन नमबर 22443 कानपूर सेंट्रल मुंबई बांडरा टैमिनल्स सुपरफास्ट एक्सप्रेस के बारे में पूरी जानकारी देता हूँ ये ट्रेन उत्रप्रदेश के कानपूर सेंट्रल से महाराश्ट्रा के बांडरा टैमिनल्स मुंबई तक चलती हैं ये ट्रेन हफते में एक दिन हर बुधुवार को कानपूर सेंटरल से शाम 6 बच कर 20 मिनट पर चलती है और अगले दिन हर गुरुवार को बांड़ा टैमिनल्स मुंबई पहुंचती है इस ट्रेन को कानपूर सेंटरल से बांड़ा टैमिनल्स मुंबई तक के 1615 किलो मेटर के दिस्टेंस को पूरा करने में 28 घंटे 45 मिनट का समय लगता है इस पूरी जर्नी में ये ट्रेन 21 स्टेशनों या हॉल्टों पर उखते हुए बांड़ा टैमिनल्स मुंबई पहुंचती है और इस ट्रेन की एवरेड़ स्पीड 56 किलो मीटर प्रती घंटे की होती है अब मैं आ जाएगी इस ट्रेन में आपको दोनो टाइप के ततकाल प्रीमियम ततकाल और ततकाल की विस्तुविधा मिल जाएगी अब मैं आपको इस ट्रेन के लोकोमोटीव के बारे में जानकारी देता हूँ ये ट्रेन दोनो टाइप के लोकोमोटीव डीजल लोकोमोटीव और इले आड़ा टेमनस मुंबई तक इलेक्रिक लोकोमोटीव से चलती है और इस ट्रेन का लोकोमोटीव रिवर्स किया जाता है अचनेहरा जेंक्शन पर अब मैं आपको इस ट्रेन के रेक कॉंपोजिशन या फिर कोच कॉंपोजिशन के बारे में पूरी जानकारी देता हूँ इस में छे जनर क्लास वाले कोच, पांच स्लीपर क्लास वाले कोच, चार थर्ड एसी क्लास वाले कोच और एक सेकेंड एसी क्लास वाला कोच इस ट्रेन के रेक कॉंपोजिशन में होता है फ्रेंस मैंने इस ट्रेन के रेक कॉंपोजिशन वाला पूरा ले आउट अपने वीडि पहले इस्टेशन पर आकर लग जाती है, इस ट्रेन का रिजर्वेशन चार्ट, ट्रेन चूटने के तीन घंटे पहले भारती रेल द्वारा बना दिया जाता है, अब मैं आपको इस ट्रेन के रूट के बारे में जानकारी देता हूं कि ये ट्रेन कौन से रूट से होकर शाम 6 बचकर 20 मिनट पर चलती है, इस ट्रेन का पहला हॉल्ट कानपूर अनवर गंज, यहां पर ट्रेन शाम 6 बचकर 30 मिनट पर पहुंचती है, और 6 बचकर 32 मिनट पर ट्रेन यहां से चलती है, यहां पर ट्रेन तो मिनट रुखती है, इस ट्रेन का दूसरा हॉल्ट कन्ना पर पहुंचती है और 8 बचकर 47 मिनट पर ट्रेन यहां से चलती है यहां पर ट्रेन तो मिनट रुखती है इस ट्रेन का चौता होल्ट फरुखाबाद जैंक्शन यहां पर ट्रेन रात 9 बचकर 10 मिनट पर पहुंचती है और 9 बचकर 15 मिनट पर ट्रेन यहां से चलती है यहां प पांच मीनट रुखती है। इस ट्रेन का फांच मां हाल्ट, कास गंजि जैंक्शन, यहां पर ट्रेन राद 10 बचकर 40 मिनट पर पहुंचती है। राद 11 बचकर 40 मिनट पर पहुंचती है। और 11 बचकर 42 मिनट पर ट्रेन यहां से चलती है, यहां पर ट्रेन दो मिनट रुखती है, इस ट्रेन का 7 मा हॉल्ट मतुरा कैंट, यहां पर ट्रेन रात 1 बचकर 5 मिनट पर पहुंचती है, और 1 बचकर 7 मिनट पर ट्रेन यहां से चलती है, यहां पर भी ट्रेन दो मिनट इस ट्रेन का नमा हॉल्ट अचनेरा जेंक्शन यहां पर ट्रेन राद दो बच कर 35 मिनट पर पहुंचती है और दो बच कर 45 मिनट पर ट्रेन यहां से चलती है यहां पर भी ट्रेन 10 मिनट रुकती है इस ट्रेन का दस्वा हॉल्ट भरतपूर जेंक्शन यहां पर ट्रेन राद कर 45 मिनट पर ट्रेन यहां से चलती है यहां पर ट्रेन तो मिनट रुखती है इस ट्रेन का बारवां हॉल्ट कोटा जैंक्शन यहां पर ट्रेन सुभा 7 बच कर 5 मिनट पर पहुंचती है और 7 बच कर 15 मिनट पर ट्रेन यहां से चलती है यहां पर ट्रेन 10 मिनट रुखती है इस इस train का चौधिवा हॉल्ट नागदा जैंक्शन यहाँ पर ट्रेन सुबा 10 बच कर 58 मिलट पर पहुंच दी है और 11 बच कर 55 मिलट पर ट्रेन यहाँ पर 20 मिलट रुपती है यहाँ पर डीजल लोको मोटीव हटा कर इलेक्टिक लोको मोटीव अटेच किया जाता है इस ट्रेन में इस ट्रेन का सोलवा हॉल्ट गोधरा जैंक्शन यहाँ पर ट्रेन दिन में 2 बच कर 45 मिनट पर पहुंचती है और दो बचकर 47 मिनट पर ट्रेन यहां से चलती है यहां पर ट्रेन दो मिनट रुखती है इस ट्रेन का सत्रवा हॉल्ट वडोदरा जेंग्शन यहां पर ट्रेन दिन में 4 बचकर 35 मिनट पर पहुंचती है और 4 बचकर 45 मिनट पर ट्रेन यहां से चलती है यहां पर ट्रेन 10 मिनट रुकती है इस ट्रेन का अठारवा हॉल्ट भरूच जैंक्षन यहां पर ट्रेन शाम 5 बचकर 33 मिनट पर पहुंचती है और 5 बच कर 35 मिनट पर ट्रेन यहां से चलती है यहां पर ट्रेन दो मिनट रुखती है इस ट्रेन का 19 होल्ट सूरत यहां पर ट्रेन शाम 6 बच कर 40 मिनट पर पहुंचती है और 6 बच कर 45 मिनट पर ट्रेन यहां से चलती है यहां पर ट्रेन 5 मिनट रुखती है इस ट्रेन का 20 होल्ट वापी यहां पर ट्रेन रात 8 बचकर 6 मिनट पर पहुंचती है और 8 बचकर 8 मिनट पर ट्रेन यहां से चलती है यहां पर ट्रेन 2 मिनट रुखती है इस ट्रेन का 21 होल्ट बोरी वली यहां पर ट्रेन राद 10 बच कर 23 मिनट पर पहुंचती है और 10 बच कर 26 मिनट पर ट्रेन यहां से चलती है यहां पर ट्रेन 3 मिनट रुकती है इस train का 22 होल्ट बांडरा टर्मिनलस मुंबई यहाँ पर train राद 11 बच कर 5 मिनट पर पहुंचती है बांडरा टर्मिनलस मुंबई इस train का destination होल्ट है या फिर आप इसे अंतिम स्टेशन भी कह सकते हो फ्रेंस मैंने इस train के किराय और किराय से सम्मंधित किसी भी प्रकार की कोई भी जानकारी इस वीडियो में नहीं दी है क्योंकि जितने भी स्टेशनों या हॉल्टों पर रुखते हुए ये train बांडरा टर्मिनलस मुंबई पहुंचती है हर स्टेशन से अलग-अलग टाइप का किराया होता है और बहुत सारी शेणियों में भी होता है अगर मैं वो सारी जानकारी इस वीडियो में देता हूँ तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा इसलिए मैंने वो जानकारी इस वीडियो में नहीं दी है लेकिन अगर आपको किराय और किराय से सम्मंधित किसी भी प्रकार की कोई भी जानकारी प्राप्त करनी है तो आप इंडियन डेलवेस के रिजर्वेशन काउंटर या फिर इंडियन डेलवेस के ओफिशल वेफसाइट आपका किराया क्या होगा जिस भी स्टेशन से आप इस ट्रेन में सफर करना चाहते हो अगर आपका इस वीडियो से सम्मंधित किसी भी प्रकार का कोई भी प्रशन है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो मैं उसका जवाब दूँगा अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजेगा कमेंट ज़रू करिएगा कि वीडियो कैसा था और फ्रेंट्स थैंक्स वर वाचिंग दरेल यातरी चैनल एंड कीप सपोर्टिंग झाल